हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि nrega में डिमांड लगाने के बाद आप उस पर कार्य का एलोकेशन किस तरह से कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना है। वहाँ पे आपको सर्च बार में लिखना है nrega, फर्स्ट वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने nrega की ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। यहाँ पे राइट साइड में आपको क्रॉस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। नीचे डाटा एंट्री का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको अपने राज्य पर क्लिक कर देना है। आपके सामने एक लॉगिन पेज खुलेगा जिसमें सबसे पहले फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करनी होती है। उसके बाद यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर सबमिट करना होता है। यूज़र आईडी और पासवर्ड है वो ग्राम रोजगार सेवक या ग्राम पंचायत सहायक के पास होता है। जैसा कि यहाँ पे जितने भी ग्राम रोजगार सेवक या पंचायत सहायक इस वीडियो को देख रहे हैं वो जानते होंगे। तो चलिए यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। यूज़र आईडी और पासवर्ड लॉगिन करने के बाद आपके सामने ग्राम पंचायत nrega डाटा एंट्री का पोर्टल खुल जाता है। यहाँ पे जॉब कार्ड का एलोकेशन करने के लिए आपने जो डिमांड लगाई है उसका एलोकेशन करने के लिए यहाँ पे ऊपर से पाँचवें नंबर पर मिलेगा Work Allocation, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आते हैं। यहाँ पे एलोकेशन करने के लिए first option work allocation entry के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप Work Allocation पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज आएगा जिसमें आपको यहाँ पे आपने जिन लोगों की डिमांड लगाई है उनके जॉब कार्ड्स, उनके नाम, उनकी सारी लिस्ट यहाँ पे खुलकर आ जाएगी। उसके बाद आप उसके बाद आप जिस लेबर को, जिस जॉब कार्ड को, जिस डिमांड धारक को आप जिस काम के अंतर्गत रखना चाहते हैं उस काम को यहाँ पे एस्टीमेट में आपको अपने देख लेना है और वर्क कोड को यहाँ पे डालना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूँ, कई काम होते हैं जैसे कि आंगनबाड़ी है, सूखा रोधन है, यानी वृक्षारोपण, बाढ़ नियंत्रण के लिए यहाँ पे सिंचाई विभाग, काफ़ी तरह के काम होते हैं। तो यहाँ जो वृक्षारोपण के अंतर्गत है ये डिमांड लग रही है, तो यहाँ पे वृक्षारोपण के लिए सूखा रोधन को सिलेक्ट करना होता है। उसके बाद उसमें यहाँ पे सर्च की के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, वन टाइप करना है, एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे फिर से आपको इसी पर क्लिक करना है, इसको रिमूव करना है, फिर से एंटर टाइप करना है। उसके बाद ये जितने भी वृक्षारोपण के अंतर्गत आईडी बनी हुई है वो सारी आपके सामने यहाँ पे खुल जाएंगी।
आप यहाँ पे अपने एस्टीमेट से आईडी को मिला लें और उसको सिलेक्ट कर दें। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जिस भी लेबर को आप इस काम के अंतर्गत रखना चाहते हैं उसको आपको टिक कर लेना है। टिक करने के बाद यहाँ पे सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आप सभी लेबर को रखना चाहते हैं तो आपको सिलेक्ट ऑल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जो एलोकेशन है वो ईजिली डन हो जाएगी और आप आगे की प्रक्रिया को बढ़ा सकते हैं। Work Allocation को देखने के लिए कि ये एलोकेशन हुई है या नहीं, तो इसके लिए आपको वापस से होम बटन पर टैप करना है। यहाँ पे वर्क डिमांड पे आना है, उसके बाद डिमांड फॉर एंट्री पर क्लिक करना है। सबसे पहले अपना गांव सिलेक्ट करना है, उसके बाद कोई भी एक जॉब कार्ड नंबर सिलेक्ट कर लेना है जो उस काम के अंतर्गत आपने लगाया है। यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे फर्स्ट जॉब कार्ड नंबर है, उसके बाद व्यू डिमांड डिटेल पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो जो एलोकेशन है, एलोकेशन फ्रॉम एलोकेशन टू तक, यहाँ पे जो 5 से 15 तक की है वो एलोकेशन डन हो चुकी है और यहाँ पे वर्क कोड को भी शो कर दिया गया है। यहाँ पे वर्क कोड को जब तक नहीं दर्शाया जाता है जब तक कि आप एलोकेशन डन नहीं कर देते हैं। सो दोस्तों, इस तरह से आप nrega योजना के अंतर्गत यूज़र आईडी पासवर्ड से डिमांड लगाने के बाद एलोकेशन ईजिली कर सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।